Hello friends, welcome back to the channel learn with Sandhya Hastakshvi. Friends, पिछली वीडियो में हमने Exercise 11.3 का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ किया था। आज इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स से। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, describe how the two figures at the right are alike and how they are different. अब राइट में आपको दो फिगर दे रखी हैं, इसमें आपको क्या बताना है, अलाइक और डिफरेंट। कैसे ये सिमिलरिटी बतानी है आपको और डिफरेंस बताना है, ठीक है। फिर बोला है which box has larger lateral surface area, और फिर आपको बताना है कि इनमें से किसका लेटरल सरफेस एरिया ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में यही बताना है। तो चलिए शुरू करते हैं हम। अब इसमें हमें सबसे पहले क्या बताना है, इसमें हमें सबसे पहले बताना है इन दोनों फिगर को देखिए, ये आपका सिलेंड्रिकल है और ये आपका क्यूब है, ठीक है। तो इसमें हमें क्या डिफरेंस बताना है कि इसमें हमें सिमिलरिटी बतानी है और इसमें डिफरेंस बताना है। तो इसमें सिमिलरिटी क्या होगी, देखिए इसमें सिमिलरिटी यही होगी, देखिए इसका जो नीचे ये इसकी हाइट क्या है, सेवन सेंटीमीटर है, ठीक है, और इस क्यूब की भी हाइट क्या है, सेवन सेंटीमीटर है, ठीक है। इसमें ये आपका सिमिलरिटी हो जाएगा। तो इसको हम लिखते हैं सिमिलरिटी में क्या लिखेंगे हम, सिमिलरिटी में आपका क्या हो जाएगा कि दोनों की हाइट जो है वो सेम है, बोथ बोथ हैव सेम, ठीक है, बोथ हैव सेम साइड, ठीक है, दोनों की सॉरी सेम हाइट, दोनों की हाइट जो है वो सेवन सेंटीमीटर है, सेम है। और इसमें अब डिफरेंस क्या हमें बताना है, अब हमें एक डिफरेंस भी बताना है इसमें। तो डिफरेंस क्या हो जाएगा आपका, डिफरेंस भी लिखते हैं हम इसमें। अब डिफरेंस में ये देखिए, इसका जो ये एक सिलेंडर सिलेंडर के शेप का है और ये क्या है, एक क्यूब की शेप का है, ठीक है। इसमें आपका एक डिफरेंस हो गया, तो इसको लिखते हैं डिफरेंस में हम क्या लिख देंगे, डिफरेंस आपका हो जाएगा ये डिफरेंस, तो इसमें डिफरेंस में हो जाएगा one one is a cylinder, एक सिलेंडर है आपका, ठीक है, one is C Y C L I N D cylinder, ठीक है, और जो अदर है द अदर, ठीक है, द अदर इज क्यूब, ठीक है, एक आपका सिलेंडर है और जो अदर है वो क्या है, क्यूब है। और इसका क्या आप डिफरेंस लिख सकते हैं, इसका हम और डिफरेंस भी लिख सकते हैं, तो ये भी आप लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं हम कि जो इसका जो बेस है ये इसका तो सर्कुलर शेप में होगा, ठीक है, जैसे ऊपर ये सर्कल है तो सिलेंडर का जो नीचे शेप होता है वो भी सर्कल शेप में ही होता है, ठीक है। तो ये आपका इस इसमें क्या डिफरेंस हो जाएगा, वन हैज सर्कुलर बेस, ठीक है, सर्कुलर बेस, ठीक है। अब क्यूब में क्या हो जाएगा, क्यूब में क्या होता है, ये स्क्वायर शेप का होता है, ठीक है, ये स्क्वायर है, ठीक है, तो इसका बेस भी स्क्वायर है, सारी सारी जो साइड्स होती हैं वो स्क्वायर शेप की होती है क्यूब में, ठीक है, तो इसका बेस भी स्क्वायर होगा। तो इसमें हम क्या लिख सकते हैं डिफरेंस में, इसमें the other, the other has square shape, ठीक है, हैज स्क्वायर बेस, ठीक है। सिलेंडर की क्या होती है, सर्कुलर बेस होती है, और जब क्यूब की है उसकी क्या होती है, स्क्वायर बेस होता है, ठीक है। तो अब इसमें हमें क्या और, और इसमें क्या बताना है हमें, इसमें अब हमें बताना है lateral curved surface area of cylinder, ठीक है। तो यहाँ पे हम उसी का फॉर्मूला लगाएँगे। तो लेटरल, लेटरल कर्व्ड, कर्व्ड हम किसको बोलते हैं, जैसे कि ये सर्कल शेप में है तो इसको हम कर्व्ड भी बोलते हैं, ठीक है। Curved surface, surface area of cylinder, ठीक है। सिलेंडर क्या होता है, इसका फॉर्मूला मैंने आपको इंट्रोडक्शन पार्ट में भी बताया है। ये होता है टू पाई आर एच, ठीक है, ये होता है आपका। अब यहाँ हम पुट करते हैं। अब देखिए आपका ये टू का टू एज it is, और यहाँ पे क्या है पाई, पाई की जगह हम ट्वेंटी टू अपॉन सेवन ले लेते हैं। और यहाँ रेडियस, रेडियस क्या हो जाएगा आपका, अब देखिए इसमें रेडियस क्या होगा, ये आपका जो, अब इसमें क्या दिया आपका, ये जो पूरा है ये आपका, ठीक है, सेवन सेंटीमीटर का दिया है, ऊपर भी सेवन सेंटीमीटर का देगा, ठीक है। तो ये जो यहाँ से लेके यहाँ तक का होगा आपका, ये क्या हो जाएगा, रेडियस होगा। और जब इसको हम पूरा कर दे तो ये आपका डायमीटर होगा, ठीक है। तो जब ये मान लीजिए सर्कल है, इसका ये पूरा क्या होगा आपका, ठीक है, साइड में बात बता देती हूँ मैं, ये आपका सर्कल है, ठीक। अब यहाँ ये आधा क्या हो, ये पूरा हो जाएगा आपका, ये सेवन सेंटीमीटर का है। जब इसका हा-, हाफ कहाँ तक जाएगा, यहाँ तक जाएगा, तो जब हम सेवन का हाफ करें तो हमें पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हम सेवन अपॉन टू ही लेते हैं, ठीक है, सेवन अपॉन टू हो गया। अब क्या करेंगे, अब हम, अब यहाँ पे एच यानी हाइट क्या है इसकी, सेवन है। अब यहाँ सिंपली देखिए क्या हो रहा है, ये सेवन से सेवन कट गया, ये टू से ये क्या आ जाएगा आपका, इलेवन आ जाएगा, ठीक, ये आपका हो गया, सॉरी ये यहाँ पे इसको नहीं कट करते हम, टू से टू कट गया, यहाँ ट्वेंटी टू और सेवन बचा, तो ट्वेंटी टू सेवन जा क्या होता है, वन फिफ्टी फोर। और क्वेश्चन जो है सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर स्क्वायर। ये तो हमारा निकल गया lateral curved surface area of cylinder का, ठीक है, one fifty four centimetre square. अब हम निकालेंगे क्यूब का, ठीक है, क्यूब का निकालते हैं अब हम, तो क्यूब का हो जाएगा आपका lateral surface Surface area of cube. तो क्यूब का हमारे पहले फोर साइड हो जाएगी इसकी, ठीक है, फोर होगी, और इसकी जो इस, इसका स्क्वायर होता है उसको साइड इंटू साइड हो जाएगा, ठीक है, side into side, four side होती हैं। फिर एरिया ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला तो साइड इंटू साइड, ठीक, हमें फोर साइड का निकालना है तो अब ये फोर का फोर और इसमें साइड क्या दे रखी है आपको सेवन सेंटीमीटर, तो आपकी क्या हो जाएगा सेवन इंटू सेवन, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका वन नाइन्टी सिक्स, ठीक, ये हो गया आपका। अब इसमें हमारा पता चला है आपको देख के कि ये one fifty four centimetre square है इसका एरिया, और इसका क्या है आपका वन नाइन्टी सिक्स। तो हमें इसमें सबसे, अ, जो सबसे ज़्यादा इसमें क्या कौन से में लग रहा है आपका क्यूब में, तो हम इसमें क्या लिखेंगे क्यूब हैज़ लार्जर, ठीक है, लार्जर लेटरल सरफेस एरिया, ठीक है, क्यूब का लार्जर सरफेस एरिया है, ठीक है, सिलेंडर से। तो इस क्वेश्चन में हमें बस इतना ही बताना था, ठीक है। तो अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है वो सेवन है, तो हम उसको नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।